मेरे पास बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी Delta India को ऐड करने की और मैंने Delta India काफ़ी पहले ऐड कर दिया है, पर वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल पा रहा था, इसलिए मैं आज इस वीडियो के अंदर कंफर्म करना चाहता हूँ। Delta India ऐड कर दिया और सभी लोग ट्रेडिंग भी कर रहे हैं। एंड डेल्टा एक्सचेंज पहले से ऐड कर रखा था जो ग्लोबली इनका चल रहा था। Delta India जस्ट नाउ अभी ऐड करा थोड़े दिन पहले, और इसमें मैं लाइव ऑर्डर प्लेस करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हैं। शॉर्ट वीडियो है, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है। तो जैसे आपने एक्सचेंज देख लिया, ये हम TradingView पे आए। TradingView पे आप किसी भी इंडिकेटर की हेल्प ले सकते हो। मैंने पहले से दो अलर्ट्स बना रखे हैं, दो हॉरिजॉन्टल लाइन ले रखी है। आप किसी भी इंडिकेटर का यूज़ कर सकते हो। सेंटेक्स मैंने नहीं डाले, सेंटेक्स अभी डालूंगा। एंड ये है NEXTLEVLEBOT. अगर आप एपीआई पे जाओगे तो मैंने पहले से एपीआई ऑन कर रखी है। Delta India ये वाली एपीआई है, Delta India अजय एपीआई, इसको मैंने ऑन कर रखा है। अगर यहाँ पर मैं पांचों एपीआई ऑन कर देता और ये Delta India की होती, मेरे पास पांच डिफरेंट अकाउंट होते फ्रेंड के, और मैं ऑन कर देता तो पांचों अकाउंट में सेम ऑर्डर लग जाता। एंड क्वांटिटी मैनेज करने के लिए मैं मल्टीप्लायर का यूज़ कर सकता हूँ, बट अभी मैं सिंगल अकाउंट में आपको ऑर्डर लगाना दिखा रहा हूँ, तो हम उसी पे बात करेंगे। तो हम चलते हैं सबसे पहले सेंटेक्स जनरेटर पे। इधर गए और हमने सेंटेक्स जनरेटर के पेज को ओपन करेंगे। जैसे हम सेंटेक्स जनरेटर के पेज को ओपन करेंगे, Delta India पे, डेल्टा सेंटेक्स पे आएंगे। यहाँ हम फुल्ली एल्गो ले लेते हैं। फुल्ली एल्गो जैसे कि पुरानी पोजीशन को क्लोज करना अगर है और नई पोजीशन को ऐड करना, तो हम एज एग्जांपल के लिए ई टी एच पे ऑर्डर लगाएंगे। E T H U S D ये एक फ्यूचर है। क्वांटिटी में डेल्टा में कॉन्ट्रैक्ट साइज चलता है, इसलिए हम वन कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हैं, बाय कर लेते हैं। तो डेल्टा ग्लोबल के लिए इस बटन पे क्लिक करना होता है, टेस्ट नेट के लिए इस बटन पे और इंडिया के लिए इस बटन पे। हमने जनरेट करा एंड कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद हम इधर चलते हैं एंड इधर चल के, क्योंकि लॉन्ग का सेंटेक्स है, हम इसको एडिट करते हैं। इधर से भी आप एडिट कर सकते हो। तो एडिट करने के लिए आप एडिट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमने कुछ भी नहीं डाल रखा था, हम इधर सेंटेक्स डाल देते हैं एंड सेव कर देते हैं। वेबहुक मैंने पहले से ऐड कर रखा है, अगर आप देखोगे तो आपको वेबहुक ऐड करके रखना अपने अकाउंट का, अदरवाइज ऑर्डर आपके डेल्टा तक नहीं पहुँचेंगे, हमारे पास ही पहुँचेंगे। तो ये मैंने एडिट कर दिया। अगर आप अब डेल्टा को देखोगे तो यहाँ पर पोजीशन के अंदर कोई भी ऑर्डर नहीं है और मैं इसे ट्रिगर कराने जा रहा हूँ। तो ट्रिगर कराने के लिए बस मैं इस पर टच करूँगा कैंडल पे, और कैंडल पे टच करके यहाँ अलर्ट्स आ जाएगा। ये अलर्ट्स आया और हम डेल्टा पे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये ऑर्डर भी आ गया। आपके सामने स्क्रीन मैंने स्विच करी, ये ऑर्डर आ गया। देख सकते हो कि जो एक कॉन्ट्रैक्ट से मेरा ऑर्डर लग गया है। तो इस तरीके से ऑर्डर लगेंगे डेल्टा एक्सचेंज पे। मैंने जो दिखाया आपको हॉरिजॉन्टल लाइन पे दिखाया, आपको क्या करना है, आपको अपने इंडिकेटर पे काम करना है। अब थोड़ी सी मेन मेन चीज़ें चलो एक आपको दिखा दिया। इसी तरीके से एक मैं शॉर्ट का भी अलर्ट्स बना लेता हूँ। ये शॉर्ट एंड जनरेट, तो ये कॉपी करा तो मेरे पास ये शॉर्ट का भी हॉरिजॉन्टल लाइन है। हॉरिजॉन्टल लाइन को मैं कैंडल पे इसलिए लेके जाता हूँ कि कैंडल अभी वहाँ तक तो पहुँचेगी नहीं, तो मेरे को थोड़ा फास्ट दिखाना है, इसलिए मैं हॉरिजॉन्टल लाइन को लेके जाता हूँ। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं इसलिए इसका जवाब दे रहा हूँ मैं आपको। एडिट पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर मैं शॉर्ट का सेंटेक्स डाल देता हूँ एंड इसे सेव कर देता हूँ। तो अभी अगर आप देखोगे तो मेरे पास ये ग्रीन कलर में आप देख रहे हो, ग्रीन का मतलब ये लॉन्ग साइड की पोजीशन ओपन है।
अब जैसे ही मैं शॉर्ट के सिग्नल को ट्रिगर करूँगा, ये ट्रिगर हुआ तो ट्रिगर होगा तो साइड में अलर्ट्स आएगा, आप देख लेना। तो जैसे ही ट्रिगर होगा तो आप देखोगे ये पोजीशन कट जाएगी और नई पोजीशन शॉर्ट की ऐड हो जाएगी। तो पुरानी पोजीशन कट गई, नई पोजीशन ऐड हो गई। ये फुल्ली एल्गो का काम होता है, लाइव आपको दिखा दिया। अब मेन चीज़ क्या है कि आपका ऑर्डर जब भी जाएगा जब आपने वेबहुक ऐड करा होगा। वेबहुक कहाँ पर मिलेगा? वेबहुक आपको मिलेगा जब आप NEXTLEVLEBOT पे जाओगे और डैशबोर्ड पे जाओगे तो आपका पर्सनल एक वेबहुक होता है, इसका नाम है सीक्वेंस वेबहुक। आपको इसे कॉपी करना होता है, क्लिक टू कॉपी हो जाएगा और आपको अपने अलर्ट्स में डालना होता है। एक बार आप अलर्ट्स में डाल दोगे उसके बाद ये जितने भी आप अलर्ट्स बनाते हो उसके अंदर ऑटो सेव होके आता है, अगर आप एक बार बना डाल देते हो। अदरवाइज़ आपको चेंज करना है तो आप चेंज भी कर सकते हो, बट अगर आप पहले से किसी का वेबहुक यूज़ कर रहे हो और अगर हमारा करना चाहते हो तो आपको उनका डिलीट करके इससे डालोगे तो यही शो होगा। आई होप आपको पता चल गया होगा कि Delta India पे कैसे काम करा जाता है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा Delta India की एपीआई कैसे ऐड करी जाती है। वैसे बहुत शॉर्ट है, बेसिक है, आप कर लोगे, फिर भी अगर आपको कोई इश्यू आता है तो आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो और वहाँ पर हमसे पूछ सकते हो। Thank you for watching this video and bye.